विजली बिल की रसीत कैसे डाउनलोड करते हैं अगर आपने अपना विजली बिल को जमा कर दिया लेकिन उसकी रसीत जो है उसका जो प्रिंट होता उसे आपने नहीं डाउनलोड कर पाया है चाहे आपने खुद से ही जमा किया हो या फिर किसी CSC सेंटर या फिर कहीं आप जो उसके बाद में search करा दीजिए search कराएंगे page खुल के आएगा अब यहाँ पर देख सकते हैं आपको कई सारे option मिलेंगे ति यहाँ पर consumer service का option दिया है तो आप consumer service वाले option पर click करिए click करने के बाद में यहाँ पर एक option मिलेगा दिया है last online payment receipt यानि कि जो भी आपने last में बिल जमा किया है उसकी receipt यहाँ से आप download कर सकते हो तो आप इस वाले option पर click करिए और click करने के बाद में सबसे पहले यहाँ पर discom का नाम पूँच रहा है तो आपको अपना discom यहाँ से select कर लेना इसको पर click करेंगे तो आपका पूरबांचल है मध्यांचल है दक्षिनांचल पष्चिनांचल जो भी है यहाँ से आप select करेंगे जैसे मेरे case में मेरा मध्यांचल है तो मैं इसको पर click करता हूँ उसके बाद में जैसे यहाँ पर देख सकते हैं इधर side में account number माग रहा है तो आपको यहाँ पे बिजुली विल का account number होता है उससे डाल देना है और जो यहाँ पे संख्या दी गई है यहाँ पे देख सकते हैं तीन प्लस दो दी एनिक दो प्लस तीन है तो यहाँ पे add करके यहाँ पर पाच आपको डाल देना है जैसे आप इसको पर किलिक करेंगे तो आपको जो बिजली बिल की जो रसीद है इस तरह से आपके सामने खुल के आ जाएगी जिसमें कि आप देख सकते हैं कि आपके कितनी बिजली कबिल जमा हुआ है और यहाँ पे किस डेट में जमा हुआ है सारा कुछ देख पाएंगे